हेलो एवरीवन, JECLASSES परिवार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं प्रियंका शर्मा और आज की आज हम डिस्कस करेंगे अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट के Syllabus के बारे में। ये अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट सभी इंजीनियरिंग ब्रांचेस के फर्स्ट सेमेस्टर में चलाया जाता है। पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग ब्रांचेस मतलब जैसे इलेक्ट्रिकल, ईसी, मैकेनिकल, सिविल और बाकी जो इंजीनियरिंग ब्रांचेस है सभी में चलता है फर्स्ट सेमेस्टर में। हम लोग बेसिकली UPBTE के Syllabus को डिस्कस करेंगे। UPBTE मतलब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन। बाकी जो स्टूडेंट्स हैं, बाकी बोर्ड वाले मतलब बाकी स्टेट्स के जो स्टूडेंट हैं वो भी परेशान मत होइए, अप्रॉक्सीमेट यही Syllabus होता है सभी स्टेट्स में, बट जो बाकी टॉपिक बच जाते हैं, मतलब जितना Syllabus यहाँ पर हम कवर कर रहे हैं जो आज डिस्कस करेंगे, उसके अलावा जो टॉपिक बचते हैं वो भी आपको आ, मतलब उनकी भी क्लासेस आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। इसी चैनल पे आपको उनकी भी क्लासेस मिल जाएंगी, तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है जो बाकी स्टेट के स्टूडेंट्स हैं। तो चलिए हम फिर शुरुआत करते हैं UPBTE के Syllabus की। तो देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये जो सब्जेक्ट है ये पेपर में 50 नंबर का आता है, तो हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस यूनिट से कितने मार्क्स का आएगा, किस यूनिट में कितने चैप्टर्स हैं और किस चैप्टर में क्या-क्या टॉपिक हमें पढ़ने हैं, ये सब हम डिस्कस करेंगे। तो पहले यूनिट पर आ जाते हैं। फर्स्ट यूनिट का नाम है अलजेब्रा फर्स्ट, मतलब बीजगणित प्रथम। तो इसमें चार चैप्टर हैं हमारे। पहला चैप्टर है समांतर श्रेणी, मतलब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, या हम इसे शॉर्ट में एपी कहते हैं। अब इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ लेना है, इस चैप्टर में हम एनवा पद पढ़ेंगे, एन पदों का योगफल पढ़ेंगे और समांतर माध्य पढ़ेंगे। इसके अलावा जो बाकी टॉपिक्स हैं, कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी होते हैं इस चैप्टर के अंदर, वो हम जब चैप्टर पढ़ेंगे तब डिटेल से डिस्कशन करेंगे। फिलहाल ये ये टॉपिक हमें पढ़ने हैं। इसके बाद नेक्स्ट पे चलते हैं। यहाँ जो चैप्टर है इससे एक नंबर का भी आ सकता है, दो का भी आ सकता है और पांच का भी आ सकता है। यदि एनवा पद पूछा जाता है नॉर्मली, मतलब आ, सी, आपको दे दी जाए सीरीज या प्रोग्रेशन कहें और उससे पूछ लिया जाए कि ये पद ज्ञात कीजिए, तो एक नंबर में आता है। जब बात हो जाती है सम, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन हो जाता है तो दो नंबर में आ जाता है। कभी कभी उससे भी बड़ा क्वेश्चन हो जाता है, थोड़ा लैंग्वेज बड़ी हो जाती है या आपको पता है थोड़ा लेंदी है, जब सॉल्व करेंगे तो पता चली जाएगा, तो वो क्वेश्चन आपका पांच नंबर में आ जाता है। नेक्स्ट, गुणोत्तर श्रेणी, मतलब ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, शॉर्ट में इसे जीपी कह देते हैं। यहाँ पर भी हमें यही पढ़ना है जो हमने ऊपर पढ़ा है, कुछ चीजें एक्स्ट्रा हो जाती है इसमें। देखिए एनवा पद पढ़ना है, एन पदों का योगफल पढ़ना है और गुणोत्तर माध्य पढ़ना है। यहाँ पर एन पदों के साथ साथ हमें अनंत पदों का योगफल भी पढ़ना होता है और बाकी कुछ क्वेश्चंस और हैं वो सब हम क्लास में डिस्कस करेंगे जब इसका ये चैप्टर पढ़ाएंगे। यहाँ से भी आपका एक नंबर का भी बन सकता है, दो का भी बन सकता है और पांच का भी बन सकता है, तो आपको अकॉर्डिंगली तैयार रहना है, मतलब हर एक टाइप का क्वेश्चन बन सकता है, तो आपको पूरा चैप्टर डिटेल से पढ़ना ही है। हमारे जब भी चैप्टर पढ़ाएंगे तो साथ में रहिएगा, मतलब सभी चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं। ऐसा नहीं है कि क्लास स्टार्ट होती है आप स्टार्टिंग के कुछ मिनट्स देखें उसके बाद क्लास ना करें, पूरी क्लास देखनी है आपको। नेक्स्ट देखिए द्विपद प्रमेय मतलब बाइनोमियल थ्योरम। बाइनोमियल थ्योरम में हमें क्या क्या पढ़ना होता है। सबसे पहले एक्सपेंशन पढ़ते हैं हम। एक्सपेंशन मतलब प्रसार कैसे करते हैं। इसके बाद पद कैसे निकाला जाता है, मतलब व्यापक पद कहेंगे इसको, इंग्लिश में इसको जनरल टर्म कहते हैं। इसके बाद आता है मिडिल टर्म। इसके बाद आता है एक अचर पद होता है, मतलब कांस्टेंट टर्म, या फिर कोई भी पावर दे दी जाती है कि इसका कोफिशिएंट ज्ञात कीजिए, वो सब हमें पढ़ना होता है बाइनोमियल थ्योरम में। इसमें से भी, इसके अलावा भी आ, हम बाइनोमियल थ्योरम में जो बाइनोमियल कोफिशिएंट है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस करते हैं, या फिर बाइनोमियल थ्योरम में पावर जो है कभी कभी फ्रैक्शन में आती है, बाइनोमियल थ्योरम एनी इंडेक्स करके चैप्टर टॉपिक आता है, तो हम वो भी पढ़ेंगे, उसे आ, मतलब एक्सपेंड कैसे करते हैं वो सब पढ़ेंगे। तो यहाँ से भी एक दो पाँच तीनों टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, मतलब ये one marks, two marks, five marks. Next determinant. Determinant में एक्सपेंशन होता है, कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जिन प्रॉपर्टी की हेल्प से हम डिटर्मिनेंट को सॉल्व किया जाता है, सॉल्व कैसे करते हैं डिटर्मिनेंट को। इसके अलावा कंसिस्टेंसी और इनकंसिस्टेंसी है लीनियर इक्वेशंस की, मतलब संगतता और असंगतता रैखिक समीकरणों की। इसमें एक रूल होता है क्रैमर रूल, वो हमें पढ़ना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्रैमर रूल। पाँच नंबर का क्वेश्चन उससे आता है, काफ़ी ईजी भी है। जब हम क्लास में पढ़ेंगे तो देखेंगे आप कितना ईजिली क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है, ईजिली सॉल्व हो जाएगा, मतलब ऐसा कह सकते हैं कि आसानी से आपको फाइव मार्क्स मिल सकते हैं। तो यहाँ से भी वन टू फाइव टोटल यदि हम पूरी यूनिट की बात करें तो इस यूनिट से हमें टेन मार्क्स का मिलता है। टेन से ज़्यादा का भी मिल सकता है, कभी कभी कम का भी मिल जाता है। तो आपको पूरी यूनिट डिटेल में पढ़नी है, मतलब हमारे साथ रहिएगा, अच्छे से पढ़ेंगे, मतलब क्लास में पढ़ाएंगे, आप लोगों को क्लास अटेंड करनी है। सम, मतलब अगर आपको लगता है कि आपको फिर से क्लास देखनी है तो आप फिर से देख लीजिएगा। तो अच्छे से पढ़ेंगे तो आप भी कवर कर पाएंगे ईजिली। ईजिली टेन मार्क्स यहाँ से मिल जाएंगे आपको। देखिए टोटल हमारा फिफ्टी मार्क्स का पेपर होता है, लेकिन चॉइस में भी क्वेश्चंस आते हैं तो सेवेंटी वन मार्क्स का हो जाता है। तो हम यहाँ कह रहे हैं मिनिमम टेन का मिलेगा, टेन से ज़्यादा का भी मिल सकता है आपको इस यूनिट से। अब जो लोग हमारे साथ आज पहली बार जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा इस चैनल को अपने बाकी फ्रेंड्स के साथ, ताकि उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे कि हमारी क्लासेस चलाई जा रही हैं। हम आपको बता दें कि जो क्लासेस हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट है और जितना सिलेबस है वो आपको सारा सिलेबस ही कवर कराया जाएगा। तो आप लोग बाकी फ्रेंड्स को जिसे भी आप शेयर कर सकते हैं उसको शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी ज्वाइन कर सकें क्लास को।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यूनिट की हम बात करते हैं। नेक्स्ट यूनिट है हमारी अलजेब्रा सेकंड। अलजेब्रा सेकंड मतलब बीजगणित द्वितीय। यहाँ पर फर्स्ट चैप्टर है अदिश गुणन, सेकंड चैप्टर है सदिश गुणन। अदिश गुणन स्केलर प्रोडक्ट या हम इसको कहते हैं बिंदु गुणन, मतलब डॉट प्रोडक्ट। नेक्स्ट अदिश त्रिगुणन और इसके बाद है सदिश त्रिगुणन, मतलब ट्रिपल प्रोडक्ट। नाम से स्पष्ट है ना, त्रिगुणन तो तीन का प्रोडक्ट। यहाँ पे दो का, दो वेक्टर का प्रोडक्ट होता है, यहाँ पर तीन वेक्टर का प्रोडक्ट होता है। कभी कभी आपको ये जो चारों चैप्टर हमने बताए हैं अभी, ये चारों चैप्टर आपको एक ही चैप्टर के अंदर मिल सकते हैं। कुछ बुक में इसे अलग अलग दिखाया गया है, कुछ बुक में वेक्टर अलजेब्रा के नाम से एक चैप्टर दिया गया है जिसमें चारों चैप्टर कवर हो जाते हैं। तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, अलग अलग मिलते हैं आपको बुक में तो भी ठीक है, नहीं मिलते हैं तो टॉपिक दिए गए होंगे अलग अलग। अब नेक्स्ट चैप्टर यहां से भी सेम ही है, एक दो पांच किसी का भी आ सकता है। सम्मिश्र संख्याएं, कॉम्प्लेक्स नंबर्स। कॉम्प्लेक्स नंबर्स में हम क्या क्या पढ़ेंगे, ए प्लस आई बी की फॉर्म, कॉम्प्लेक्स नंबर कहते किसे हैं ये भी हम पढ़ेंगे। रियल नंबर क्या है, इमेजिनरी नंबर क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर क्या है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, सब लोग हम सब हम लोग पढ़ेंगे, मतलब कैसे करना है हमें, या फिर ध्रुवीय रूप, इसके अलावा स्क्वायर रूट कैसे निकालते हैं, आ, या फिर जैसे I raise to the power कुछ दी गई है, मतलब आई की पावर दी गई है, उसे हम कैसे सॉल्व करना है, सब कुछ हम इसमें पढ़ेंगे। बाकी सब डिटेल में जब चैप्टर पढ़ेंगे तब डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट डिमाइवर थ्योरम या डिमाइवर का प्रमेय। इसमें आपको कुछ क्वेश्चंस दिए जाते हैं, मतलब इक्वेशन सॉल्व करने के लिए, वो हम इसमें पढ़ेंगे। पांच नंबर का क्वेश्चन बनता है इस चैप्टर से, इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अब जो लोग हमारे चैनल से पर नहीं है, टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, आज ही ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां से आपको शेड्यूल मिल जाएगा आपकी क्लास का, मतलब आपकी क्लास किस किस टाइम होने वाली है। बाकी PDF वगैरह भी आपको वहीं से मिलेंगी टेलीग्राम चैनल से। स्ट्रिप चल रही है एक नीचे, उस पर लिखा हुआ है टेलीग्राम चैनल का नाम क्या है। इसके अलावा बाकी जो स्टूडेंट अभी जुड़ना चाहते हैं टेलीग्राम चैनल से, वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाके टैप कर सकते हैं, तो आप टेलीग्राम चैनल वहां से ज्वाइन कर लेंगे। चलिए फिर नेक्स्ट यूनिट पर चलते हैं, ट्रिग्नोमेट्री। देखो आप ट्रिग्नोमेट्री पढ़ते आ रहे हैं, आ, मतलब छोटी क्लासेस से ही पढ़ते हैं, एट्थ में भी शुरू हो जाती है, नाइन्थ टेंथ सब में पढ़ते हैं हम ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री में क्या है कि अभी फिलहाल हमें दो चैप्टर पढ़ने हैं, दो चैप्टर हमें अभी पढ़ने हैं, लेकिन इससे पहले का जो बेसिक है वो आप वो भी आपको रिवाइज कर लेना है। अगर किसी किसी को पता है तो भी ठीक है, यदि नहीं पता है तो भी टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। हम लोग बेसिक से ही पढ़ेंगे, मतलब जो यदि आपको लगता है कि आपको कुछ नहीं आता है तो भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, बस क्लास में बने रहिएगा, डेली जितना कराते हैं उतना प्रैक्टिस करते रहिएगा तो सब कवर हो जाएगा। तो ये चैप्टर हमें पढ़ना है। इसके अलावा ये चैप्टर पढ़ना है, प्रतिलोम वृत्तीय फलन। अच्छा, इस यूनिट सबसे छोटी यूनिट है, इस यूनिट से सिक्स मार्क्स का मिनिमम आपको मिलेगा।
ज्यादा का भी हो सकता है, कम का भी हो सकता है। इससे जो पहली वाली यूनिट है यहाँ से भी आपको दस नंबर का मिलेगा, प्लस माइनस हो सकता है। मतलब हम ये नहीं कह रहे हैं कि हमने यहाँ टेन लिख दिया है तो एग्जैक्ट टेन का ही आपको मिलेगा। एग्जाम में आप ये देखें कि हाँ भाई मैम ने कहा था टेन का मिलेगा तो टेन से ज़्यादा का क्यों आया या कम का क्यों आया, तो ज़्यादा का भी हो सकता है, कम का भी हो सकता है। तो यहाँ से छह नंबर का हुआ। आगे बढ़ जाते हैं डिफरेंशियल कैलकुलस फर्स्ट पर। डिफरेंशियल कैलकुलस फर्स्ट पहला चैप्टर है फंक्शंस। यहाँ से एक नंबर का क्वेश्चन आता है, दो का आता है, रेयर केस है, पांच का भी आ जाता है, बहुत ज़्यादा बड़ा है तो। लिमिट्स, इसमें इसमें टाइप्स हैं कुछ, मतलब अलग अलग टाइप है कि कैसे सॉल्व किया जाता है। इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो कैसे सॉल्व करेंगे, इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो लिमिट कैसे सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट, सततता और अवकलनीयता, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी। यहाँ से क्वेश्चन बनता है तो फाइव मार्क्स का बनता है, ये बड़ा हो जाता है थोड़ा सा। इसके बाद आता है डिफरेंशिएशन। देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, सबसे ज़्यादा मार्क्स का इस चैप्टर से बनता है। इस चैप्टर यहाँ हमने नाम लिख दिया है डिफरेंशिएशन। इसमें बहुत सारे टॉपिक्स हैं, बहुत सारे टॉपिक हम कवर करेंगे। सिंपल डिफरेंशिएशन क्या है, इसके अलावा हम मतलब मल्टीप्लाई अगर दो प्रोडक्ट में दिए गए हैं, प्रोडक्ट रूल क्या है, डिवाइड रूल क्या है डिफरेंशिएशन का, यदि पावर्स की पावर दे दी जाए तब हम डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे, लोगैरिथमिक डिफरेंशिएशन मतलब लॉग वाला डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म्स हैं उनका डिफरेंशिएशन हम कैसे करेंगे, इनवर्स फंक्शंस का डिफरेंशिएशन हम कैसे करेंगे, वो सब हमें इस डिफरेंशिएशन में पढ़ लेना है। सबसे ज़्यादा मार्क्स का डिफरेंशिएशन आता है तो आपको डिफरेंशिएशन बहुत अच्छे से पढ़ना है। इसका एक और रीज़न है, क्योंकि यदि आप डिफरेंशिएशन पढ़ेंगे तभी आप फिफ्थ यूनिट को कवर कर पाएंगे, इस पर बेस्ड ही ये पूरी यूनिट है। तो इस चैप्टर से, इस यूनिट से भी आप, इस यूनिट से ट्वेल्व मार्क्स का आता है। देखिए ten ten six twenty six हो जाता है। अब जो बाकी दो यूनिट बची उससे ट्वेंटी फोर मार्क्स का आता है। तो ट्वेल्व मार्क्स का इस चैप्टर मतलब इस पूरी यूनिट से आता है। ऐसा भी हो सकता है कि आपको इसी से मिल जाए ट्वेल्व का, ज़्यादा का भी मिल सकता है, चॉइस में भी तो क्वेश्चंस आते हैं। तो इस चैप्टर को आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि ये पढ़ेंगे तभी आप आगे का कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं अब यूनिट फिफ्थ। यूनिट फिफ्थ से पहले हम बता देते हैं कि आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, जितने भी स्टूडेंट्स हैं। ग्रुप का नाम है tele first semester JEC polytechnic first semester doubt classes. अब ग्रुप ज्वाइन क्यों करना है, देखिए जब हम क्लास करेंगे, आगे क्लासेस चलेंगी तो आपके डाउट्स भी हो सकते हैं, तो आपको डाउट कहाँ भेजने हैं, वहाँ पर आपको डाउट भेजने हैं। आपने कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी क्वेरी है आपकी, तो आपको वहाँ पर अपनी क्वेरी भेज देनी है, फोटो क्लिक करके भेज देना है, क्वेश्चन लिख के भेज देना है। तो जब भी हम डाउट क्लास लेंगे वो आपके जो डाउट्स हैं उसमें हम वो हम ले लेंगे, डिस्कस करेंगे क्लास में। चलिए फिर फिफ्थ यूनिट पर चलते हैं, डिफरेंशियल कैलकुलस सेकंड। देखिए पहले लिखा हुआ है उत्तरोत्तर अवकलन, सक्सेसिव डिफरेंशिएशन, उत्तरोत्तर मतलब होता है बार बार, एक से ज्यादा बार यदि डिफरेंशिएशन करते हैं। हायर ऑर्डर डिफरेंशिएशन भी हो सकता है, यदि आप आ, मतलब आप Syllabus में देखेंगे तो इसे कभी-कभी हायर ऑर्डर डेरिवेटिव्स भी लिखा हुआ हो सकता है, दोनों एक ही चीज है। हायर मतलब ज्यादा, बड़ा मतलब, तो एक, आ, एक बार डिफरेंशिएशन से ज्यादा यदि हम डिफरेंशिएशन करते हैं तो उसे सक्सेसिव डिफरेंशिएशन कह देते हैं, या हायर ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना एक ही बात है। नेक्स्ट, अवकलन के, अवकलन के सरल अनुप्रयोग लिखा है, मतलब एप्लीकेशंस क्या हैं, क्या क्या यूजेस हैं, एक टाइप से ऐसा कह सकते हैं हम। तो देखिए यहाँ इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, रेट कैसे निकालते हैं, वेलोसिटी, वेलोसिटी मतलब वेग कैसे निकालते हैं, इसके अलावा वेलोसिटी के बाद आता है आपका त्वरण, मतलब एसिलरेशन कैसे निकालते हैं, एरर एंड अप्रोक्सीमेशन, पांच नंबर का क्वेश्चन बना है एक दो बार एरर एंड अप्रोक्सीमेशन से, मतलब एरर त्रुटियां और सन्निकट मान। तो इसमें हम ये पढ़ेंगे। वैसे तो ये दोनों भी अनुप्रयोग ही हैं, लेकिन बुक में इसे अलग अलग चैप्टर में दिया गया है तो हमने अलग चैप्टर की फॉर्म में लिख दिया है। तो पहला है आ, मतलब थर्ड चैप्टर है स्पर्श रेखाएं और अभिलंब, टेंजेंट एंड नॉर्मल्स। नेक्स्ट है उच्चिष्ट तथा निम्निष्ठ, मैक्सिमा एंड मिनिमा। तो ये हमारी फिफ्थ यूनिट है, इससे भी हमारा ट्वेल्व मार्क्स का आता है। देखिए हमने जो मार्क्स डिस्कस किए हैं उसमें प्लस या माइनस हो सकता है, आपको अकॉर्डिंगली तैयार रहना है। इसका मतलब यह है कि आपको फर्स्ट यूनिट से लेकर लास्ट यूनिट तक बहुत अच्छे से पढ़ना है। हर एक चैप्टर की अपनी वैल्यू है। ऐसा हो जाता है कि कभी किसी चैप्टर से आता ही नहीं है और कभी किसी चैप्टर से बहुत ज्यादा आ जाता है। ऐसा भी हो सकता है कि एक ही एग्जाम में दो सेट बनाए गए हैं, मतलब जैसे कि आ, ए, आ, इसी बार 2019 में पेपर हुआ था तो चार सेट बने थे, तो ऐसा था एक सेट में किसी चैप्टर से आया है, दूसरे सेट में दूसरे चैप्टर से आया है। तो आप ऐसा नहीं कह सकते कि किसी चैप्टर की भी इंपॉर्टेंस कम है। तो आप, आप आपको सारे ही चैप्टर को इक्वल टाइम देना है। इक्वल से मतलब है कि ऐसा नहीं कह रहे हैं हम कि कोई चैप्टर छोटा है तो उसे आपको बड़े चैप्टर के बराबर टाइम दे देना है, मतलब सबकी सेम वैल्यू आपको समझ के पढ़ना है। तो बाकी परेशान मत होइएगा, जिसने जिसे कुछ नहीं आता है वो भी परेशान मत होइएगा, बस मेहनत करते रहना है, रेगुलर क्लास में बने रहना है, जितना बताया जाता है उसे लगातार पढ़ते रहना है। आ, तो चलिए फिर आ, हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के नेक्स्ट क्लास में फर्स्ट चैप्टर के साथ, फर्स्ट यूनिट के फर्स्ट चैप्टर के साथ एपी। तब तक के लिए आ, अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।